दोस्तों अगर आप Redmi का Mobile यूज़ कर रहे हैं तो Redmi के Mobile में अब आपको यहाँ पे Gallery अप्लिकेशन में काफी बड़ा यहाँ चेंजिंग देखने को मिलने वाला है क्या चेंजिंग देखने को मिलने वाला है वो मैं आपको इस वीडियो में किलियर करने वाला हूँ सबसे पहले दोस्तों इस डिवाइस के बारे में बात करें तो यह डिवाइस है मेरे पास Redmi Note 10 Pro और इस डिवाइस के बारे में बात करें तो यह आपको डिवाइस देखने को मिलेगा Redmi Note 10 तो चलिए एक device में आपको दिखा देता हूँ जैसे इस ये device अगर आप यहाँ पे देखे gallery application को मैं यहाँ पे open करता हूँ और open करने के बाद अगर album वाले section में जाता हूँ और album वाले section में जाने के बाद अगर मैं यहाँ पे setting पे click करता हूँ और setting पे click करने वाद आप यहाँ पे देख सकते है जो आपको यहाँ पे backup देखने को मिलता है वो आपको me का cloud backup देखने को मिल जाएगा यह आप देख सकते है इसमें me का cloud backup देखने को मिल जाता है पर दोस्तो इस device के पारे हम बात करें तो ये device आप देख सकते हैं जैसे इसमें gallery application को open करता हूँ और open करने वाइ album वाले section में जाता हूँ तो 3.0 पे click करता हूँ और 3.0 पे click करने वाइ setting वाले section में जाँगा तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इसमें आपको google photo का backup देखने को मिलेगा इसमें me cloud वाला जो backup देखने को मिलता था उसको हटा दिया गया इस पे जैसे मैं यहाँ पे click करूँगा तो click करने वाद देख सकते हैं आपको google photo का backup देखने को मिलेगा allow पे click किजेगा तो आप अपना data का यहाँ पे backup बना सकते हैं बात करते हैं दोस्तों version के बारे में तो सबसे पहले अगर आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका version तो आपको यहाँ पे दिख रहागा जो version आपको यहाँ पे दिख रहा है 3.4.1.3 यह version आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है वही दोस्तों सेम वर्षन आपको इसमें भी देखने को मिल जागा ये आप देख सकते हैं इसमें भी आपको सेम वर्षन देखने को मिलेगा 3.4.1.3 ये वर्षन आप देख सकते हैं इसमें भी आपको यहाँ पर सेम वर्षन देखने को मिल रहा है अब दोस्तों हो क्या रहा है कि कुछ डिवाइस में आपको Google Photo का backup देखने को मिल रहा है और कुछ डिवाइस में आपको MeCloud का backup देखने को मिल रहा है ये bugs है कि क्या है ये पता ने चल रहा है पर आपको इस परकार का यहां पर सो हो रहा होगा तो आप भी अपने डिवाइस में एक बार चेक कर ले कि क्या आपको Google फोटो का backup मिल रहा है या MeCloud वाला backup देखने को मिल रहा है तो दोस्तों कमेंट करके जरूर बताईएगा तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा हो कमेंट करके जरूर बताईएगा वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सस्क्राइब लाइक और सेर जरूर कर दीजेगा